कैसी कैसी बहकी बहकी बातें, पिछले दो दिनों में अब ये शुरू हुआ है कि कॉंग्रेस पार्टी चाहती है कि आपके मंगल सूतरों और आपका सोना आपसे छीन ले सत्तर सालों से ये देश स्वतंत्र है 55 सालों के लिए कॉंग्रेस की सरकार रही है किसी ने आप से सोना छीना आपके मंगल सूत्र छीने इंद्रा गांधी ने अपना सोना जब जंग हुई थी अपना सोना देश को दिया मेरी मा का मंगल सूत्र इस देश को कुर्बान हुआ है सच्चाई ये है कि ये लोग महिलाओं का संधर्ष नहीं समझ सकते महिलाओं के दिल में जो सेवा भाव होता है न वो सेवा भाव हमारे इस देश की सारी परंपराओं का आधार है वही सेवा भाव, वो जो महिला जो रात को सोएगी नहीं जब तक सारे नहीं सो जाएंगे घर में, वो महिला जब परिवार में संकट आता है, पैसों की कमी होती है, तो वो अपने गहने गिर्वी रखेगी, वो भूकी सोएगी लेकिन किसी और को भूका नहीं सोने देगी, उ जानती हूं यहां से जाएंगी देर हो रही है, काफी महिलाएं चली भी गई है, क्योंकि घर जाना है, काम करना है, बहुत देर हो गई है, खाना पकाना है, लोगों को देखना है, चाहे आप जॉब कर रही है, कुछ भी कर रही है, इतनी महंगाई है, इतनी बड़ी-बड़ी स्तर की बाते हो रही है सारे नेता भाजप्पा के आपके सामने आकर ऐसी अजीब अजीब सी बाते कर रहे हैं जूट बोल रहे हैं दिन रात सोचने हैं कि आप देखेंगे नहीं आप पढ़ेंगे नहीं कि कौन सी पार्टी क्या कह रही है क्या हो रहा है आपके आखों के सामन देशद मुंदे बहड़श्टु समस्य गोड़ी दवे नन्गु गोत्तु बहड़श्टु हेन्मक्लु इली मने होगी मने नोड़को बेकु कतला एत्तु नन्गोस्क्रा काय दिदिरांता तवल्ला इवत्तु बहड़़ महत्व वादब्थांता तोंध्रे गोड़ु इदेश अवन काड़ता है दे बेले एरके आगिर बोदू, निरुद्योगा आगिर बोदू आदरे, इन्ता दोट्टू विचार गोलिद्धागा, इन्ता दोट्ट समसी गोलिद्धागा इदेश्तली इप्रदान मंत्रियोरू या तरा संसं मातनारता यदे रेंथा तवल्ला नोडता यदिर बीजेपी और नायकरू या रीती होल्सु मत्ते संसं मात कोड़ाडी राजक्या माडता यदे रेंथा तवल्ला नोडता यदे रेंथा नावू या विचारगोलू देशके तोंद्रे तरता यदे अधन हेट बगे हरस्पेक अंता मातनारता यदे वी आप ते करिये ये आपका चुनाओ है कितने चुनाओ हिंदू-मुसलिम, हिंदू-मुसलिम, हिंदू-मुसलिम करके आप लड़वाएंगे आप ते करिये और आप क्या ये चुनाओ बहंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्त पे नहीं लड़ाना चाहते आप ते करिये आपको कैसी राजनीती चाहिए नैतिक राजनीती कि नाटक की राजनीती सत्ता की राजनीती कि सत्ति की राजनीती परोपकार चाहिए आपको या एहंकार चाहिए ये टै करिए क्योंकि आप समय आ गया है कि अगर आप गहराई से नहीं सोचेंगे आप जागोगे नहीं तो ये देश ठाई में चले जायेगा हिन्डू मुसल्म, हिन्दू मुसल्मान रुमध्य है या रीती उडकन थर्त आई अब आधरे निर्दारा माड़ भेकार धिर नीव गोडू दर्म ने क्या सिखाया है? भगवान राम को हम क्यूं पूजते है? क्योंकि उन्होंने सेवा की प्रजा की और वो एक नैतिक भगवान राम नैतिक थे सत्य के पत्थ पर चले महात्मा गांदी जी ने वही पत्थ पकड़ा जब उनको गोली लगी हे रामकाय के लवज निकले उनके मूह से उन्होंने पूरा स्वतंत्रता संग्राम सत्य के आधार पर लड़ा एक अनोखा संग्राम था पूरी दुनिया में और इसी के अधार पर, सत्य के अधार पर, नेतिक्ता के अधार पर और समानता के अधार पर हमारा वो सम्विधान बना जिसे ये बदलना चाहते हैं महात्मा गांदिया वरू कूड और नर्दिददारी इसात्यददारी और लिए गोली हार्स्तागलो कूडऑ अवरू हे राम अंताहेली प्राणा बिटोरू नम इडि स्वतंत्रचडवली अले महात्मा गांदिया और सत्यदधादी अले होधरू लेकिन आज ये स्थिती है कि जूट का बोल बाला है, सत्य को छोड़िये, रोज सुबे से शाम तक आप पूरा अपने सामने नाटक देखते हैं, सरकारिय तोड़ी जाती है, पैसे खिलाए जाते हैं विधायकों को, सारी चीजे सब आपकी आँखों के सामने होते हैं, मीडिया दंडवट होके कहती है कि देखिए मोदी का मास्टर्स ट्रोक, मोदी जी ने किया कोई और नहीं कर सकता, सारे गलत काम हो रहे हैं, आपकी पर दबाव डल रहा है, जितने भी संस्थान बने थे, आपके अधिकारों की रक्षा के लिए सब दबाए जा रहे हैं, हम लड़ रहे हैं, आप कब लड़ोगे? इए इस देशिदल यल्ला उद्धार आखता है दरे अंत तोरस्ते है दरे, इवत्तु नरेंद्र मोदी, विपक्षित नायक्र मात्रा आल्ला, माधिमगड आगिरली, विपक्षा आगिरली, उन्नतन्याय आगिरली, प्रत्ती ओब्रु मेले, प्रेशर तंदू, इन साथसक समय आगया है कि आप अपनी लड़ाई लड़ना शुरू करें, अपने अधिकारों की लड़ाई, कि आप हर नेता को, हर राजनितिक दल को, खास्तोर से भाजप्पा को, और प्रदान मंत्री जी को ये सिखाएं, कि आपके मुद्दों पे चुनाओ लड़े जाने चाहिएं निम हो राटा इवाग शुरू आग बेकू, नी वो हो राटा दा हादीली मुंध होगी, नी प्रती वंदू नायकर गे इचुनाओनेल तोर स्कोडबेकागीरा देन अंदरे, इचुनाओने नम गेन काड़ताय दे, इन इशूज दे, अधर मेल नड़ी बेकू, नम गेन त इस चुनाओ को महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा की सुविधाएं, स्वास की सुविधाएं पे लड़के देखें इन दस सालों में क्या किया है आपके लिए, कौन सी तरक्की लाए हैं आपके जीवन में, यहां खड़े होकर यह बताएं और मैं आपको चुनाओती देती हूँ, इस देश की जनता को, कि आप जागो, जागरुक बनो, मांगो अपना हक, अपने अधिकारों के लिए लड़ो, और इस चुनाओ को अपने बारे में बनाओ बहुत हो गया है, आपने बहुत देख लिया है, अब बदलाओ लाओ, कॉंग्रेस के उमीदवारों को जिताओ, जैसे करनाटका में आपकी सरकार ने आपको काम करके दिखाएं और आगे भी आपको दिखाएगी उसी तरह की सरकार केंद्र में लाओ, ताकि आपके मुद्धे सर्वो परी हों और आप सर्वो परी हों, ऐसा ही होना चाहिए लोग तंत्र में, आप बहुत ध्यान से यहाँ पे बैठे हैं मेरी बातों को सुनने के लिए, इसके लिए खास कर दो खास इसके लिए सर्वो परी हो.